हेलो बच्चों, welcome to HPS Public School Gurugram YouTube channels. तो लास्ट लेक्चर बच्चों आपने देखा था सेल्फ प्रैक्टिस 5D का मैंने कंप्लीट वर्ड प्रॉब्लम क्वेश्चंस करवाया था और उनके बेसिस पे जो एग्जाम्पल्स थे वो भी मैंने आपको कवर करवाया था। तो आज बच्चों हम कवर करने वाले हैं Chapter Test. तो चलिए देखते हैं कि आपने बच्चों, अ, Chapter 5 में क्या-क्या पढ़े हैं, उनका आपको एक Chapter Test दिया गया है आपके बुक्स में। तो ये अगर आपको आपने चैप्टर कंप्लीट किया तो ये टेस्ट सेल्फ भी करके आप देखो कि आपको कितने आ रहे हैं, और अगर नहीं आ रहा है तो आप ये चैप्टर्स के जो वीडियोस हैं आप देख सकते हो, राइट। अगर आ रहा है तो पहले खुद से सॉल्व करो, है ना, और नहीं सॉल्व हो रहा है तब आप इस वीडियो को प्ले करके देख करके फिर उसके बाद वीडियो को बंद करो और फिर से सॉल्व करना स्टार्ट करो, जिससे आपको ये पता चल जाएगा कि आपने इस चैप्टर में क्या सीखा है और आप क्या क्वेश्चंस में, अ, कर पा रहे हो और कहाँ आप फंस रहे हो, राइट। तो ये चीज़ें आपको बच्चों पता चल जाएगा, ठीक है ना। चलो तो देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या रहा है। देखो राइट द Division fact. देखो Division फैक्ट क्या होता है, है ना। तो Division फैक्ट आपको पता है, यहाँ पे देखो 72 को, अ, 8 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो ये आ गया। तो हम क्या कह सकते हैं, जस्ट रिवर्स प्रोसेस। तो आपको क्या करना है, इसमें 576 में 8 से डिवाइड कर दो। तो जब 8 से डिवाइड करोगे तो ये रिजल्ट आ जाएगा। That is the fact of, uh, divisions. So here I am written to that, है ना। सेम बातें मैंने यहाँ पे लिख दिया। Uh, 576 को क्या किया है, 8 से डिवाइड किया। जब 8 से डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगा हमारा, 72 क्वेश्चन निकल के आ जाएगा। अंडरस्टैंड, गुड। अब देखो क्या है कि without actual divisions write the quotient and remainder. तो do you know, इससे पहले मैंने आपको बच्चों करवाया था 5, uh, I think सी में करवाया था कि आपको, um, कैसे 10 से डिवाइड करना है, बिना कैलकुलेशन किए आप इनके क्वेश्चन और रिमाइंडर निकाल सकते हैं। 100 से बताया था, 1000 से बताया था। तो एज इट इज वही क्वेश्चन उठा के यहाँ पे डाला हुआ है। तो देखो जब भी 10 से डिवाइड करते हैं ना बच्चों, तो लास्ट के जो, अ, यूनिट डिजिट होता है उसको हम लोग रिमूव कर देते हैं, बाकी जो होता है वो क्वेश्चन आता है, और जो रिमूव करते हैं वो हमारा रिमाइंडर आता है। तो चलिए यहाँ पे देखिए, अ, 7953 है, तो लास्ट के 3 को रिमूव कर दो तो ये आपके क्वेश्चन निकल के आ जाएगा जो मैंने लिखा, और जो रिमूव करते हैं वो रिमाइंडर आता है। अब देखिए 100 से करने के लिए हमने क्या बोला था कि वंस और टेंस दो डिजिट को रिमूव करना पड़ता है और बाकी जो नंबर बचते हैं वो हमारा क्वेश्चन आ जाता है। तो देखो 6 और यानी, अ, 6 2 को क्या करना है, रिमूव कर देना है। तो जो रिमूव करेंगे वो रिमाइंडर आ जाएगा। तो देखो रिमूव पे यहाँ रिमाइंडर आ रहा है और ये क्वेश्चन आ जाएगा। सेम आप यहाँ पे देखो थाउजेंड्स के लिए क्या होता है, 3 डिजिट को रिमूव करना पड़ता है, यानी वंस टेंस और 100 3 डिजिट को रिमूव करेंगे और बाकी जो नंबर है वो हमारा क्वेश्चन आ जाता है, और जो रिमूव करते हैं वो रिमाइंडर आ जाता है, जो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं।
तो क्लियर हो गया ये भी, ठीक है। अब देखो स्टेट, uh, true और false, तो स्टेटमेंट दे रखा है, तो रिपीटेड, uh, सब्ट्रैक्शन इज कॉल्ड क्या होता है बच्चों, डिविजन्स, तो ट्रू होगा। रिपीटेड सब्ट्रैक्शन इज कॉल्ड, uh, डिविजन्स कह सकते हैं हम लोग, और होता ही है बच्चों, आप इसे याद कर लें। अब आप देखो यहाँ पे कह रहा है one tens hundred thousand ten thousand lakh, eight lakh ninety two thousand को अगर आप, अ, वन थाउजेंड से डिवाइड करोगे तो ये रिजल्ट आएगा, राइट। तो अगर ऐसा है तो आपको ट्रू हो जाएगा। तो देखो आप इसको थ्री जीरो से थ्री जीरो कैंसिल कर दो तो क्या हो गया, एट हंड्रेड नाइन्टी टू आ रहा है, एट हंड्रेड नाइन्टी टू आ रहा है, बट यहाँ पे क्या लिखा है एट थाउजेंड नाइन्टी, तो ये क्या हो गया, फॉल्स हो जाएगा, बिकॉज तीन जीरो को तीन जीरो से काट दो तो यही तो रिजल्ट आता है, बट यहाँ पे उन्होंने एक जीरो एक्स्ट्रा लिख रखा है, इसीलिए हम क्या लिख देंगे, फॉल्स लिखेंगे। अब देखो डिवाइडेंट इक्वल्स टू क्या होता है, divisor into quotient plus remainder होता है, तो यहाँ पे इन्होंने गलत लिख रखा है, तो आप ऐसे लिखेंगे डिविड, अ, अ, डिवाइडेंट इक्वल्स टू क्या होता है बच्चों, डिवाइजर इंटू क्वोशेंट प्लस क्या होता है, रिमाइंडर। तो ये फॉर्मूला भी गलत तरीके से लिखा हुआ है, इसलिए हमने यहाँ पे फॉल्स लिखा। मेन फॉर्मूला ये होता है dividend equals to divisor into quotient plus remainder होता है। क्लियर आया समझ में, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर फोर में क्या कह रहा है, ध्यान से समझिए, वर्ड प्रॉब्लम है। An amount of fifty thousand four hundred sixty is distributed equally, ठीक है, कह रहे फिफ्टी थाउजेंड फोर हंड्रेड सिक्सटी जो है ये एक अमाउंट है जिसको सबको इक्वली, मतलब प्रत्येक को, हर एक को इक्वल अमाउंट डिस्ट्रीब्यूट करना है एज अ बोनस के रूप में, ठीक है। अमॉन्ग्स 87 वर्कर्स, टोटल वर्कर कितना है, 87 वर्कर्स ऑफ अ फैक्ट्री, मतलब फैक्ट्री में जो है 87 वर्कर्स हैं। तो पूछा जा रहा है how much does each worker receives, तो हर एक वर्कर को कितने रिसीव्स होंगे, समझ आया। टोटल अमाउंट इतने हैं, टोटल वर्कर इतने हैं, और हर एक वर्कर को सेम अमाउंट बोनस के रूप में देना है। तो क्या करेंगे हम लोग, इससे इसको डिवाइड कर देंगे। तो फिफ्टी थाउजेंड फोर हंड्रेड सिक्सटी को क्या करेंगे हम लोग, डिवाइड कर देंगे एटी सेवन से। तो एटी सेवन से जो डिवाइड करेंगे तो क्या रिजल्ट आएगा बच्चों, आप यहाँ पे देखिए मैंने सॉल्व कर रखा है। टोटल नंबर ऑफ, अ, जो हमारा बच्चों, अ, अच्छा क्वेश्चंस नंबर जो है बच्चों फोर है, टोटल्स नंबर, अच्छा प्लांट्स के अकॉर्डिंग है ना यहाँ पे क्वेश्चंस, गार्डनर्स, अच्छा क्वेश्चन बच्चों मैंने, अ, फाइव कर लिया है, चलिए फोर पहले बताएंगे, पहले फाइव, फाइव आपको समझा दिए हैं तो फाइव समझिए। तो देखो टोटल्स अमाउंट जो डिस्ट्रीब्यूटेड करना है फिफ्टी थाउजेंड फोर हंड्रेड सिक्सटी है, ठीक है। टोटल्स नंबर ऑफ जो वर्कर्स है एटी सेवन है, तो ईच वर्कर को रिसीव कितना होगा, तो फिफ्टी थाउजेंड फोर हंड्रेड सिक्सटी को क्या करेंगे आप, एटी सेवन से डिवाइड करेंगे। तो जब एटी सेवन से बच्चों आप डिवाइड करेंगे तो कितना निकल के आ जाएगा, फाइव हंड्रेड एटी रुपीज आ जाएगा। तो फाइव हंड्रेड एटी रुपीज जो है ईच वर्कर को बोनस के रूप में फैक्ट्री से मिलेगा।
समझ आ गया आपको अच्छे से? तो इसी तरीके से आपको डिवाइड कर देना। और डिवाइड तो आपने सीखा, ये पूरा चैप्टर में बच्चों डिवाइड ही सीखा है। तो आपको अगर ऐसे नहीं आता है तो आप ऐसे करके डिवाइड कर लेना। 87 में क्या करना, 50,460 से क्या करना है, ऐसे डिवाइड कर लेना। और ऐसे भी डिवाइड करोगे तो ये रिजल्ट आएगा। समझ आया कि नहीं? चलिए अब देख लेते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर फोर को एक्चुअली मैंने समझाया नहीं और क्वेश्चन नंबर फाइव समझा दिया, no problem. Question number four भी देख लेते हैं। देखो कह रहे a gardener plant to planted five thousand six hundred tree in eighteen twenty eight row, each कह रहे each containing the same number of trees, how many tree will be there in the each row. अच्छा देखो कह रहे हैं कि एक गार्डनर्स है, राइट, और वो जो है बच्चों 5600 ट्री लगाना चाहते हैं या प्लांटिंग करना चाहते हैं, और टोटल जो है वो एट ट्वेंटी एट रो है, मतलब 5600 जो ट्री है वो कितने हैं, 28 रो में लगाने हैं, बस ये कंडीशन है। तो पूछा जा रहा है हमसे कि आप बताओ राइट कि हर एक रो में कितने ट्रीज लगाए जाएंगे या कितने ट्री प्लांटिंग किए जाएंगे। तो वी नीड टू डिवाइड। तो हम लोगों को क्या करना है, डिवाइड करेंगे तब पता चलेगा कि ईच रो में कितने प्लांट लगाए जा सकते हैं, राइट। तो चलिए इनको देख लेते हैं और कैसे लिखने स्टेटमेंट। तो स्टेटमेंट आपको बच्चों ऐसे लिखना है, total number of trees, total number of trees कर दीजिए। टोटल नंबर ऑफ ट्रीज कितना है, 5600। टोटल नंबर ऑफ रोज कितने हैं बच्चों, 28 है। तो हमें कह रहे हैं number of tree in each row, तो वी नीड टू डिवाइड, है ना। 5600 में 28 से डिवाइड करो तो 200 ट्रीज आ जाएगा। तो ईच रो में, ईच रो में कितना आ जाएगा, 200 ट्रीज आ जाएगा। अगर आप ऐसे डिवाइड नहीं कर रहे हैं तो आप ऐसे भी करके डिवाइड करके चेक कर लीजिए, रिजल्ट वही आएगा, ठीक है ना। तो 28 से क्या करोगे, 5600 में डिवाइड करोगे तो 200 आएगा। तो ईच रो में कितने ट्री लगाए जाएंगे बच्चों, 200 ट्रीज लगाए जाएंगे। तो क्लियर हुआ? चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अब देखो क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या है, 1800 stickers was shared equally among 24 students, ठीक है। कह रहा है कि 1800 स्टिकर्स है, क्या है, 1080 स्टिकर्स है, 800 नहीं है, 80 स्टिकर्स है और share equally among 24 student. और ये जो है 24 स्टूडेंट को बांटना है और हर एक बच्चे को इक्वल मिलना है। क्या मिलना है, इक्वल। तो वी नीड टू डिवाइड, तो हमें डिवाइड कर देना है। हमसे पूछते भी रहे कि how many sticker did each student receive, तो कितने स्टूडेंट्स, मतलब एक स्टूडेंट को कितने स्टिकर रिसीव हुआ ये हमें बताना है। तो एक क्वेश्चन तो ये हुआ। फिर क्या कह रहा है बच्चों, if a student paste eight sticker in on page, in one page, मतलब इफ अ स्टूडेंट, मतलब स्टूडेंट जो है एट स्टिकर एक पेज पे पेस्ट कर देता है। तो हमसे पूछा जा रहा है how many page of of a scrap book were fill. तो पहले हम एक स्टूडेंट्स को निकालते हैं कि एक स्टूडेंट को मिला कितना स्टिकर्स, तब वो जितना मिला उसी को तो वो पेस्ट करेगा ना बच्चों, फिर उनके अकॉर्डिंग हम उन चीजों को समझ लेंगे। तो चलिए पहले आपको क्या करना है, 1080 को 24 से डिवाइड करना है। तो चलिए मैंने यहाँ पे कर रखा है जिससे कि आप समझ पाएंगे और आपका टाइम भी बच पाएगा। तो देखो टोटल नंबर ऑफ स्टिकर 1080 है, टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट 24 है, तो 1080 में क्या करेंगे, 24 से डिवाइड करेंगे तो 45 जो है स्टिकर आ जाएगा। मतलब एक बच्चे के पास कितना बच्चा बच्चों, 48 स्टिकर्स हुआ। समझ में आया? तो क्या कह रहा है समझिए, एक बच्चे के पास कितना मिला, 45 स्टिकर्स मिला। अब क्वेश्चन में जो कह रहा है, if a students paste eight, eight sticker each page, मतलब एक बच्चे जो है एक पेज पे 8 स्टिकर पेस्ट कर रहा है, तो वो कितने पेज होगा, क्योंकि उसके पास टोटल तो कितने हैं, टोटल तो 45 ही स्टिकर्स है ना बच्चों, और एक पेज पे वो 8 स्टिकर पेस्ट कर रहा है, तो बताओ कितनी हो गए, आठ पंचे चालीस, लेकिन फिर भी 5 बच जा रहा है। तो टोटल जो सीट होगा या टोटल जो पेज होगा वो कितने होंगे, 6 होंगे, तब तो होगा ना बच्चों, आठ छक अड़तालीस, मतलब 48 आ जाएगा, तो एक में 3 कम होगा, बाकी में सब इक्वल होगा। समझ रहे हो बात को? तो टोटल कितने पेजेस होंगे, 6 पेजेस होंगे। तो कैसे लिखेंगे कैसे वो देख लीजिए। Each student paste 8, uh, stickers, so the total number of pages eight six forty eight, तो 48 आ जाएगा। मतलब क्या होगा बच्चों, 5 पेज पे तो पूरे 8 8 होंगे, और जो 6 पेज होगा ना उस पे कितना होगा, सिर्फ, अ, जो है 3 कम हो जाएगा। ठीक है, तो टोटल हम कितने बोल सकते हैं, 6 पेज लेंगे जिसमें उनके सारे स्टिकर जो है पेस्ट हो जाएंगे। तो I hope ये बातें आपको समझ आ गया, दोनों क्वेश्चंस के आंसर्स मिल गए। चलिए अब बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन के तरफ। अगला क्वेश्चन जो है बच्चों एमसीक्यूज है, राइट। क्या है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस बहुत अच्छे भी होते हैं, है ना, ट्रिकली भी होता है। तो चलिए समझते हैं। देखो कह रहे हैं in which numbers, uh, sentence in, uh, is N. अच्छा कह रहे in which number sentence is N six, मतलब ये चार ऑप्शंस है, तो एन के जगह पे कहां पे वैल्यू रखेंगे तो इस कंडीशन को फॉलो कर जाएगा। तो देखो अगर हम यहाँ पे एन की वैल्यू 6 रखते हैं तो सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, ये वैलिड हो जाएगा, तो ये हमारा आंसर्स हो जाएगा। इसको भी चेक करते हैं, देखो यहाँ पे रखोगे तो 1 आ जाएगा, तो ये तो वैलिड होगा ही नहीं।
यहाँ रखो तो सिक्स ये भी वैलिड नहीं होगा, इवन सिक्स थ्री जा ये भी वैलिड नहीं होगा, तो this is the right answer. समझ आया? तो एन के जगह पे हमें ये वैल्यू पुट ऑन करना है, सिक्स पुट करेंगे फिर इसको डिवाइड करेंगे तो रिजल्ट आ जाएगा, तो ये हमारा रिजल्ट क्लियर हुआ, ठीक है। चलिए अब देखिए क्वेश्चन नंबर एट में क्या कह रहा है, which of the following has different value from others. अच्छा, अब इसमें कह रहा है कि which of the following has a different value from others, मतलब ये चार ऑप्शन दे रखा है, चार ऑप्शन में से कौन से डिफरेंट है वो आपको बताना है। तो देखो बच्चों ये जीरो से ये जीरो तो कैंसिल हो जाएगा, तो नाइन नाइन जा एटी वन यानी नाइन आ जाएगा, ठीक है। इस जीरो से इसको डिवाइड कर दो तो जीरो जीरो कट गया, तो एट सेवन जा एट, यहाँ पे देखो बच्चों नाइन एट जा नौ अट्ठे नौ अट्ठे बहत्तर, यहाँ पे भी नाइन आ रहा है तो ये दोनों सेम हो गया। इस जीरो पे जीरो से करो तो आठ छह अड़तालीस, यहाँ बच्चों डिफरेंट हो रहा है, तो this is the right answer. यहाँ पे देख लो बारह नंबर एक सौ आठ, ये भी नौ से कट रहा है, तो ये दोनों जो है बच्चों सब जो तीनों नंबर है वो नाइन से कट रहा है, लेकिन ये जो सी है ना ये एट से कट रहा है, तो यही तो डिफरेंट हुआ ना। क्वेश्चन में कह रहे हैं ना कि डिफरेंट वैल्यू, ये सब भी नाइन से कट रहा है, ये भी नाइन से कट रहा है, इवन ये भी नाइन से कट रहा है, बट ये जो है वो एट से कट रहा है, तो यही तो डिफरेंट हुआ। तो that is the right answer, understand? Okay, now question number nine में देखो, nine children paid one thousand two hundred seventy eight rupees for a magic show, ठीक है, how much did each sticker cost. अच्छा देखो नौ स्टूडेंट मिल करके one thousand two hundred seventy eight rupees एक मैजिक शो में दिया, तो पूछा जा रहा है कि बताओ एक टिकट का कॉस्ट कितना होगा। तो क्या करना है आपको, नाइन से बच्चों इससे डिवाइड करेंगे, यानी आप क्या करेंगे नाइन से one thousand two hundred seventy eight में अगर आप डिवाइड करेंगे ना तो वन फोर्टी टू आ जाएगा। तो मैजिक शो का जो टिकट का जो कॉस्ट पड़ा वो कितना पड़ा बच्चों, one hundred forty two rupees each student को पड़ा, यानी ईच चिल्ड्रन को पड़ा, ठीक है। चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर टेन में क्या कह रहा है, which problem does the model describe. अच्छा ये देखो मॉडल्स है, यहाँ पे चार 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 और यहाँ पे तीन है, तो इस मॉडल को कौन सा कंडीशन वेरीफाई कर रहा है ये बात। तो देखो बच्चों अगर हम फिफ्टीन को टू से डिवाइड करेंगे तो क्या होगा, सेवन आ जाएगा, सेवन टू जा फोर्टीन और एक रिमाइंडर आएगा जो इस मॉडल को वेरीफाई नहीं कर रहा है। अब देखो फोर थ्री जा ट्वेल्व, तो ये तो थ्री तो समझ में आता है, बट ये थ्री फिर भी लेफ्ट हो रहा है, तो ये भी मॉडल को डिस्क्राइब नहीं कर रहा है। अब इससे इसको डिवाइड करोगे तो फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव, फाइव आ रहा है तो फाइव तो यहाँ पे है नहीं, मॉडल्स को डिस्क्राइब नहीं कर रहा है। अब देखो फोर थ्री जा ट्वेल्व ये हो जाएगा बच्चों, फोर थ्री जा तो वन टू थ्री, फोर थ्री जा ट्वेल्व हो गया और थ्री क्या हो गया, रिमाइंडर आ गया। तो मतलब ये जो डी है ना, डी जो है फिफ्टीन डिवाइड फोर, ये इस मॉडल को वैल्यू कर रहा है, मतलब इस मॉडल को डिस्क्राइब कर रहा है। फोर थ्री जा ट्वेल्व तो वन टू थ्री फोर थ्री जा ट्वेल्व और थ्री फिफ्टीन, तो ये हमारा आंसर बन जाएगा।
ठीक है, अब आप देखिए क्वेश्चन नंबर 11 में क्या आ रहा है बच्चों, ये तो बहुत ईजी है। 549 में क्या करना है आपको, 8 से डिवाइड करना। तो 549 में जब 8 से डिवाइड करेंगे तो क्या रिजल्ट आ जाएगा, तो सिंपल सी बात है, अगर आप इसको डिवाइड करेंगे तो देखो क्या आ जाएगा, सी पार्ट आ जाएगा। आप चेक कर लेना, नहीं तो ऐसे कर लेना, 8 से क्या करना, 549 में डिवाइड कर देना, ठीक है। तो आठ पंचे चालीस, आठ छह अड़तालीस, सिक्स लग जाएगा, राइट। बाकी तो इसमें है ही, इसको आप डिवाइड कर देना, ठीक है। तो this is the right answer, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 12 देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 12 में क्या है बच्चों, डिवाइड 83,016 को 9 से डिवाइड करना है। तो 9 से डिवाइड करोगे तो क्या रिजल्ट आ जाएगा, डी आएगा बच्चों, चेक कर लेना, मैंने वैसे डिवाइड किया है, आपको डिवाइड करना है सिंपल। कैसे डिवाइड करेंगे आप, अगर ऐसे नहीं होता तो सिंपल ऐसे कर लेना 83016, क्योंकि ये तो ऑब्जेक्टिव है, किसी तरह से आपको आंसर लाना है, तो आप 9 से डिवाइड कर दीजिए तो आपका ये रिजल्ट आ जाएगा। तो I hope ये क्वेश्चन एमसीक्यू समझ में आ गया, अच्छे से क्लियर हो गया। चलिए आगे के क्वेश्चन। तो Mental Maths में क्या है, देखिए पहला question, the divisions from the sentence forty minus ten minus ten minus ten minus ten, तो कितना आ जाएगा 0, तो 1 2 3 4 है। तो हम क्या कह सकते हैं कि 40 में 10 से डिवाइड करेंगे तो क्या रिजल्ट आ जाएगा आपका, 4 टाइम्स आ जाएगा, तो that is the answer. Second question देखो, divide the place value of 5 right in the numerals इतना एंड सक्सेसर्स ऑफ 9। देखो यहाँ पे ध्यान से समझिए, 5 का प्लेस वैल्यू क्या है, तो 5 क्या है, वन टेन हंड्रेड थाउजेंड, तो 5 क्या है, 1000 प्लेस पे है, तो 5000 आ जाएगा। अब देखो सक्सेसर्स ऑफ 99 का, तो 99 का जो सक्सेसर होगा वो क्या होगा, 100 होगा, और 100 से 5000 को डिवाइड करोगे तो 20 से 20 कैंसिल, तो रिजल्ट क्या आ जाएगा, 50 आ जाएगा। समझ आया क्या? तो देखो कितनी लॉजिक लगा करके क्वेश्चंस दिया हुआ है आप, ठीक है। 3 में देखिए कह रहे 200 में किस नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तो एट, 800 आ जाएगा, तो 4 से कर दिए तो ये आ जाएगा। The numbers which is the left after division is called क्या होता है, रिमाइंडर होता है। जब आप किसी नंबर से डिवाइड करते हैं और डिवाइड करने के बाद बच जाता है, that is called remainder होता है। क्या होता है, रिमाइंडर बोलते हैं हम उसको, तो यहाँ पे फिल कर दिए। फाइव बॉल, फाइव बॉल कॉस्ट जो है बच्चों 1025 रुपीज है, तो पूछा जा रहा है what, what does one ball of cost, मतलब 5 बॉल का जो कॉस्ट है वो कितना है, 1000 रुपीज है, राइट, सॉरी 1025 है, तो एक बॉल का कॉस्ट कितना होगा, तो we need to divide it, right. आप क्या करना, 1025 को 5 से डिवाइड करोगे तो क्या निकल के आ जाएगा, है ना। ये जो है आपका, इसको आप डिवाइड कर दीजिए बच्चों 5 से, तो जब 5 से डिवाइड करोगे तो क्या निकल के आ जाएगा, फाइव टू ज़र, के फाइव टू ज़र क्या हो जाएगा बच्चों 10, और ये आ जाएगा 0 और ये 5, तो 205 रुपीज आ जाएगा। टोटल क्या होगा बच्चों, एक बॉल का जो कॉस्ट होगा 2005 रुपीज आ जाएगा। तो I hope ये बातें आपको समझ आ गया, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 6 में कह रहा है कि आप plane Flew to 2100 kilometers in 7 hours, how far can it fly in 1 hours at the same speed. अच्छा, तो देखो एक प्लेन है जो 7 घंटे में यानी 7 आवर्स में इतने किलोमीटर्स वो फ्लू मतलब, अ, ऊपर जाता है या मतलब फ्लाई करता है, जो भी कह लीजिए आप, है ना। तो एक घंटे में कितने जाएगा, तो वी नीड टू डिवाइड। तो 2100 को 7 से डिवाइड करोगे तो कितना होगा, अ, 300 किलोमीटर्स हो जाएगा। तो टोटल एक घंटे में कितना डिस्टेंस कवर कर लेता है, 300 किलोमीटर्स कवर कर लेता है। बिकॉज 7 आवर में 2100 किलोमीटर डिस्टेंस कवर कर रहा है, तो एक घंटे में कितना करेगा, तो आपको क्या करना है, डिवाइड कर देना है। तो 2100 में 7 से अगर आप डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगा आपका, 300 आ जाएगा। तो एक घंटे में कितने डिस्टेंस, अ, ट्रेवल कर रहा है प्लेन, 300 किलोमीटर्स, राइट। तो आई होप ये आपको Mental Maths समझ में आ गया। और चैप्टर जो 5 है कंप्लीट होता है इसी के साथ। इससे पहले के वीडियोस अगर आपने नहीं देखा है बच्चों तो चैनल पे विजिट करो, और चैनल पे विजिट करने के बाद प्लेलिस्ट सेक्शन में जाइए, क्लास फिफ्थ का, सॉरी क्लास फोर्थ का, वहां पे आपको इंटायर वीडियोस मिल जाएगा। जिस भी एक्सरसाइज में या जिस भी चैप्टर में आपको प्रॉब्लम है उस चैप्टर के वीडियोस को देख करके अपनी प्रॉब्लम को, अ, क्लियर कर सकते हो। और फिर भी अगर कोई प्रॉब्लम क्लियर नहीं होता है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझे बता देना, तो उसका सेपरेट लेक्चर मैं आपको बना दूंगा, ठीक है। चलिए, तो अगर चैनल पे नए हैं बच्चों तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दो।